और आगे बढ़ते हुए बड़ी खबर कोरोना वैक्सीन से जुड़ी हुई है, जिसको लेकर स्वास्थ्य मंत्रालय ने बड़ा फैसला किया है। सभी राज्यों में 2 जनवरी से वैक्सीनेशन को लेकर ड्राई रन की शुरुआत होगी। स्वास्थ्य मंत्रालय की हाई लेवल बैठक में यह फैसला लिया गया है। इससे पहले हमने देखा था 28 और 29 2 दिन 4 राज्यों में वैक्सीनेशन को लेकर ड्राई रन की व्यवस्था कराई गई थी। और ये ड्राई रन सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि जब असल में वैक्सीन आ जाएगी, वैक्सीनेशन होगा, तब किसी भी तरह से कोई भी दिक्कत स्वास्थ्य विभाग के आड़े ना आए, आम लोगों तक वैक्सीन को पहुंचाया जा सके। इसीलिए स्वास्थ्य मंत्रालय ने बैठक में यह बड़ा फैसला लिया है। हाई लेवल बैठक हुई जिसमें 2 जनवरी से वैक्सीन को लेकर ड्राई रन की व्यवस्था की बात कही गई है। और अगली बड़ी खबर यह है कि देश में यूके वाला जो नया स्ट्रेन है उसको लेकर खलबली मची हुई है, क्योंकि 5 और केस मिल गए हैं। आज पुणे की एनआईवी लैब में 4 और केस सामने आए, जबकि दिल्ली की आईजीआईबी लैब में 1 केस की पुष्टि हो गई है। अब तक देश भर में नए स्ट्रेन के कुल 25 केस सामने आ चुके हैं। और ब्रिटेन में जब नए केस की शुरुआत हुई थी, नया स्ट्रेन सामने आया था, तभी से ही फिक्र बाकी देशों में भी आने लगी थी। अब कई ऐसे देश हैं जहां तक ये नया स्ट्रेन पहुंच चुका है और अब तो हिंदुस्तान में भी 25 ऐसे केस सामने आए हैं। लेकिन कोरोना संक्रमण जिस रफ्तार से बढ़ रहा है, नए स्ट्रेन का खतरा जिस तरीके से बना हुआ है, उसको देखते हुए कुछ एहतियात भी उठाए गए हैं। सरकार की तरफ से दिशा निर्देश भी सामने आए हैं। नए साल के जश्न पर दिल्ली में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, लेकिन साथ ही साथ Night curfew की भी व्यवस्था रहेगी। कनॉट प्लेस में रात 8 बजे के बाद एंट्री नहीं हो पाएगी। इनर और आउटर सर्किल दोनों ही जगह गाड़ियों की एंट्री पूरी तरह से बंद रहेगी। राजीव चौक मेट्रो स्टेशन जहां सबसे ज्यादा भीड़ रहती है, 9 बजे के बाद यहां से एग्जिट गेट बंद हो जाएंगे, वहां से आप बाहर नहीं आ पाएंगे। नई दिल्ली इलाके में डाइवर्जन भी लागू किया गया है। साथ ही साथ मुंबई में भी Night curfew बढ़ा दिया गया है। और सिर्फ दिल्ली या सिर्फ मुंबई नहीं, बल्कि अलग अलग राज्यों में, अलग अलग शहरों में इसी तरह से सख्त गाइडलाइंस बनाई गई हैं। Night curfew की व्यवस्था की गई है ताकि नए साल के जश्न की आड़ में कोरोना का संक्रमण और तेजी से बढ़ ना पाए। नया साल और नई गाइडलाइंस, इसे देखते हुए दिल्ली में आज और कल Night curfew रहेगा। इसी पर ज्यादा जानकारी के साथ आदित्य नायर की रिपोर्ट आप देखिए।
दिल्ली एनसीआर में न्यू ईयर्स ईव को देखते हुए और कड़ाके की ठंड को देखते हुए और कोविड-19 के नए स्ट्रेन को देखते हुए दिल्ली डिजास्टर मैनेजमेंट एसोसिएशन ने ये कहा है कि दिल्ली में आज और कल यानी न्यू ईयर्स ईव पे और न्यू ईयर के दिन पर रात के 11 बजे से सुबह 6 बजे तक कर्फ्यू लगाया जाएगा। इस कर्फ्यू में 5 से ज्यादा लोगों को एक साथ बाहर निकलने की नहीं अनुमति मिलेगी। न्यू ईयर का कोई सेलिब्रेशन बाहर कहीं पे नहीं हो पाएगा। और इसी के चलते डीएमआरसी यानी दिल्ली मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन ने ये कहा है कि जो राजीव चौक है जहां पे ज्यादातर पार्टियां होती है वहां की बाहर निकलने की सारी जो गेट्स हैं वो रात के 9 बजे से बंद कर दी जाएंगी। तो ये जो कानून है night curfew का, ये ना सिर्फ दिल्ली में बाकी कई शहरों पे भी लागू किया गया है। वो इसी के चलते कि कोविड का नया स्ट्रेन आया है, कोरोना वायरस का पैंडमिक जो है अभी तक खत्म नहीं हुआ है और कड़ाके की ठंड है, पोल्यूशन है और देखने को यही मिल रहा है कि लोगों को अब सतर्क अगर नहीं होते हैं तो लोगों को अब कहीं ना कहीं सरकार को इन्वॉल्व होना पड़ रहा है। कैमरा पर्सन जना के साथ मैं आदित्य नायर, इंडिया न्यूज, दिल्ली।
नए साल पर पाबंदियां आपकी अपनी सुरक्षा के लिए है, संक्रमण ना बढ़ पाए इसलिए है। अब आप जान लीजिए कि अलग अलग राज्यों में कैसे ये night curfew, ये खास दिशा निर्देश, ये कोरोना प्रोटोकॉल कैसा रहेगा जिससे आपके आने और जाने पर पाबंदी रह सकती है। पंजाब से शुरुआत करते हैं। 1 जनवरी तक रात 10 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक night curfew की व्यवस्था रहेगी। इस दौरान आप बाहर नहीं जा पाएंगे। राजस्थान, जहां पर 1 लाख से ज्यादा आबादी वाले जो शहर हैं वहां पर night curfew सरकार की तरफ से लगाया गया है। शाम 7 बजे के बाद से ही यहां तमाम बाजार बंद हो जाएंगे। गुजरात में लोगों के इकट्ठा होने पर रोक है, यहां ज्यादा लोग इकट्ठा ना हो पाए, संक्रमण ना फैले, इसीलिए ये कोरोना गाइडलाइंस। मुंबई में हर जगह किसी भी तरह की पार्टी पर रोक लगाई गई है। पार्टी मतलब गैदरिंग, जिसे अवॉइड सरकार करना चाहती है। कर्नाटक night curfew हटाया गया है, लेकिन 2 जनवरी तक लोगों के इकट्ठा एक साथ होने पर पाबंदी लगाई गई है। हिमाचल प्रदेश night curfew 5 जनवरी तक काफी आगे तक खिसका दिया गया है। उत्तराखंड, जहां पर सार्वजनिक जगहों पर पार्टी करने पर रोक है, आप अपने घर पर छोटा मोटा सेलिब्रेशन अपनी फैमिली के साथ कर सकते हैं। दिल्ली में फिलहाल पुलिस की परमिशन के साथ हल्का जश्न तो मना सकते हैं, लेकिन ज्यादा भीड़ नहीं, कोरोना गाइडलाइंस को फॉलो करना होगा। 30 दिसंबर के बाद ही ये दिशा निर्देश सामने आए, जिसमें night curfew आज और कल यानी कि 31 दिसंबर और 1 जनवरी तक रहेगा। नोएडा में कोविड प्रोटोकॉल्स के साथ आप जश्न मना सकते हैं, वो भी थोड़ा बहुत कुछ लोगों के साथ। ओडिशा, जहां पर 31 दिसंबर की रात को किसी भी तरह का कोई जश्न नहीं होगा। महाराष्ट्र, जहां पहले से ही एहतियात बरते जा रहे थे कोरोना को देखते हुए, अब 5 जनवरी तक के लिए night curfew और ज्यादा बढ़ा दिया गया है ताकि कोरोना में संक्रमण का खतरा कम हो पाए और जो नया स्ट्रेन, 25 मामले सामने आ चुके हैं, कम से कम नया स्ट्रेन यहीं पर रुक जाए। वैक्सीनेशन चूंकि शुरू होने वाली है। इस बीच हिमाचल के शिमला में कोरोना काल के बीच में नए साल की तैयारियों का जायजा लिया है संवाददाता उमेश ने।
का वक्त आ गया है, कुछ ही घंटे शेष बचे हैं 2021 में प्रवेश करने के लिए। हालांकि कई मायनों से ये साल लोगों के लिए मुश्किल भरा रहा, लेकिन अब उम्मीद करते हैं कि 2021 जो आएगा वो बहुत बढ़िया साल लोगों के लिए रहेगा, हर तरह से अच्छा रहेगा। शिमला की राजधानी लोग पहुंच रहे हैं, सैलानी आ रहे हैं, दुनिया भर के सैलानी यहाँ आना चाह रहे हैं। और शिमला पुलिस ने सैलानियों के लिए क्या क्या व्यवस्थाएं की है, इस व्यवस्था को जानने के लिए क्या ट्रैफिक प्लान रहेगा, कैसे लोगों का आना, कैसे कर्फ्यू टाइम में लोग आ पाएंगे, कैसे जश्न मना पाएंगे, इन तमाम बातों को हमारे साथ शेयर करने के लिए मौजूद है शिमला के एसपी मोहित चावला जी। चावला जी, नया साल आपको मंगलमय शुभ हो।
नए साल के जश्न के लिए दुनिया भर के सैलानी शिमला पहुंचे हैं। क्या तैयारियां हैं, कैसे कर्फ्यू में छूट दी जाएगी या छूट रहेगी, कैसे लोग जश्न मनाएंगे, ट्रैफिक व्यवस्था कैसे रेगुलेट रहेगी?
सबसे पहले तो आपके जितने भी व्यूअर्स हैं और हमारे शिमला के निवासी और जो सैलानी ऑलरेडी यहाँ पे हैं और जो यहाँ प्लान कर रहे हैं, उनको शिमला पुलिस की तरफ से हैप्पी न्यू ईयर। दो इम्पोर्टेंट बातें जो हमें ध्यान में रखनी है कि 2020 का साल एक यूनिक ईयर था, कोविड वर्ष के नाम से जाना जाता है। 2021 में एक होप है कि बहुत जल्दी वैक्सीनेशन प्रोसेस शुरू होगा और जिंदगी अपनी नॉर्मल होगी। Thank you, धन्यवाद।
शिमला पुलिस भी यही कह रहे हैं कि आप शिमला आए, जश्न मनाएं, लेकिन जश्न के बीच में खलल न डालें। कोविड गाइडलाइन का सख्ती से पालन पुलिस करवा रही है, लेकिन पुलिस का यह कहना है कि सबके लिए नया साल मंगलमय हो, नए साल की शुरुआत अच्छे से हो।
नया साल आ रहा है, लेकिन अब इन गाइडलाइंस के साथ ही आपको भी अपनी जिंदगी में सावधानी बरतनी होगी। उधर असम सरकार ने भी कोरोना संकट को देखते हुए असम में धारा 144 लगा दी है। गुवाहाटी से ज्यादा जानकारी के साथ इंडिया न्यूज संवाददाता विजय मिश्रा की रिपोर्ट आप देखिए।
2020 की विदाई को लेके और 2021 को आगमन को लेके पूरे असम में एक उत्साह का माहौल देखा गया था, लेकिन जैसे ही ब्रिटेन में नए कोरोना का पकड़ने के बाद में इंडिया में 6 कोरोना का मरीज पाया गया, जिसको लेकर राज्य सरकार ने तिनसुकिया के जिले के साथ साथ विभिन्न जिलों में एक धारा 144 लगा दी है। और इस पे धारा 144 लगाने के साथ साथ सामाजिक जो स्थल है वहां पे 5 लोगों से अधिक लोग उपस्थित होने पे पूरी तरह से पाबंदी लगाई हुई है। किसी भी तरह की पार्टियां वहां नहीं कर सकते, कहीं भी किसी भी तरह के नए साल का स्वागत समारोह के लिए जिस तरह से पिछले वर्ष के भांति जैसे देखा जाए उस तरह से लोग जो इकट्ठा होते थे वो पूरी तरह से पाबंदी लगा दी है सरकार ने। असम सरकार भी पूरी तरह से तत्पर है और पूरी तरह से निगरानी बनाए रखे है और इस तरह का देखते हुए पूरे असम के विभिन्न जिलों में धारा 144 लगाए हैं। इसी बीच कुछ लोग हैं मेरे साथ मौजूद हैं, मैं बात करने के लिए। पिछले वर्ष का आंदोलन की वजह से नए साल का स्वागत नहीं हो पाया, इस बार नया जो स्ट्रेन आ रहा है ब्रिटेन में और भारत में 6 लोगों को स्ट्रेन में पाया गया, जिसको लेकर राज्य सरकार पूरी तत्पर थी। क्या देखते हैं सरकार का यह निर्देश कितना सफल हुआ है?
नहीं, पिछला साल तो हमारा ऐसे ही गुजर गया, न बिहू न दुर्गा पूजा न कुछ भी नहीं। अब इस साल थोड़ा लग रहा था कि कुछ करेंगे, पर नए वायरस ने आके फिर आतंक फैला दिया। स्टेट गवर्नमेंट ने, लोकल प्रशासन ने सही स्टेप लिया है कि भैया ज़्यादा फुर्ती में मत रहो, आपको जो करना अपने घर पे रह के करो, ज़्यादा हुड़दंगबाजी की जरूरत नहीं है और थोड़ा सतर्क रहना जरूरी है।
और 144 जो आज से लागू कर दिया गया है कोरोना की महामारी को देखते हुए। असम से तिनसुकिया से विजय शर्मा की रिपोर्ट।
तो नए साल का स्वागत जरूर कीजिएगा, लेकिन घर में रहकर परिवार के साथ। ये जितने भी नियम हैं ये आपकी खुद की सुरक्षा के लिए है।